टीवी फ्रीज, एसी और लंबी गाड़ी, इन चार चीजों में मैं कल फिर बिख जाओंगी दहच के नाम पर मैं आज फिर तिल-तिल मर जाओंगी क्या पता था मेरे बुडे बाप को? क्या पता था मेरे बुडे बाप को एक दिन ऐसा न्योता भी आएगा? कि बेटी का शव देखने उसको उसके ससुराद गुलाया जाएगा लोटा कुछ दिन बाद तो वही घर फिर से सच धज रहा था उसी का वो पुराना दामाद उसी का वो पुराना दामाद पचास अधार नगत में दुसरा ब्यार रचा रहा था तुम मुझे आगे बढ़ता देख जलन की भावना लाते हो क्यों भूल जाते हो मैं वही मा बहन बेटी हूँ जिसकी कोख से तुम इस दुन्या में आपाते हो हर मैने की पीडा मैं सहज सह जाती हूँ मुझे ही अब अवित्र बताते हो रक्त का कत्रा कत्रा बह जाता है मेरे शरीर से और तुम नौर्टन की कहलाते हो ऐसा होता है बहुतों के साथ हुआ होगा हमारे भागे अच्छे है कि हमारे साथ ऐसा नहीं हुआ है कि नहीं लेकिन फिर भी इन लोगों में बहुत सी ऐसी नारिया है जिनके साथ हुआ भी होगा तो भी बताते हैं है कि नहीं यह हर घर की कहानी है आगे पढ़ती हूँ मत छेडो मुझे प्रकोप से मैं गंगा में रब्त का सेलाब लेकर आऊंगी समझ लो नारी ही है जो संपूर्न धारा बनाती है समझ लो नारी ही है जो संपूर्न धारा बनाती है कमजोर मत समझना क्योंकि नारी ही है